Good morning, welcome to my YouTube channel. आज हम बात करेंगे उन्नीस, बीस और इक्कीस जून के इम्पोर्टेंट Current Affair के बारे में। भारत किस देश को पंद्रह मिलियन डॉलर की वित्तीय सहायता देगा? भारत देगा नज़ीर को। नज़ीर एक अफ्रीकन कंट्री है। नज़ीर जुलाई में अफ्रीकन यूनियन समिट को ऑर्गेनाइज करेगा, जिसके लिए भारत उसको पंद्रह मिलियन डॉलर देगा। जो कैपिटल है नज़ीर की वो नियामे है और जो करेंसी है वो है C F A franc. Capital Niamey, currency C F A franc. कौन से भारतीय इंजीनियर ने Commonwealth Secretary General Innovation for Sustainable Development Award जीता? जीता नितेश कुमार ने। और जिस कैटेगरी में अवार्ड जीता वो जीता पीपल कैटेगरी में। नितेश कुमार ने बहुत ही कम कीमत पर ब्रीथिंग सपोर्ट डिवाइस बनाई है जिसका नाम है सांस। मतलब इसने एक ऐसी डिवाइस बनाई है बहुत कम प्राइस में, और ये जो डिवाइस बनाई है प्री मैच्योर बेबीज़ के लिए। प्री मैच्योर मतलब जो जैसे नाइन मंथ्स का टाइम होता है उससे पहले अगर बर्थ हो जाता है उन बेबीज़ के लिए। तो पहले जो डिवाइस थी बहुत काफ़ी महंगी होती थी, इसने बहुत कम कीमत में डिवाइस को बनाया है। और इसको जो प्राइज़ मनी मिली है वो मिली है दो दो हज़ार पाउंड इस डिवाइस को इनोवेट करने के लिए। कौन सा राज्य ग्रेजुएट को ग्रेजुएट को बेरोजगारी भत्ता देने जा रहा है? ये राजस्थान भत्ता देने जा रहा है। पुरुषों को तीन हज़ार रुपये महीना और महिलाओं को पैंतीस सौ रुपये प्रति महीने देगी सरकार। और ये जो राशि दी जाएगी ये दी जाएगी दो वर्ष के लिए दी जाएगी ये, या जब तक आपकी नौकरी नहीं लग जाती। मतलब इन शॉर्ट चौबीस महीने, दो साल आपको गवर्नमेंट आपको पैसा देगी। अगर आपकी जॉब नहीं लगती तो आपको फिर ये पैसा नहीं देगी गवर्नमेंट। राजस्थान की कैपिटल जयपुर है, सी एम अशोक गहलोत और गवर्नर कल्याण सिंह। बारहवीं Regional Corporation on Piracy and Armed Robbery Against Ship in Asia कार्यशाला का आयोजन कहाँ पर किया गया? यह किया गया नई दिल्ली में। भारत सरकार अपने सूचना प्रौद्योगिकी और उद्यमिता विकास योजना के हिस्से के रूप में सूचना और संचार प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में स्टार्टअप के लिए कितने इंक्यूबेटर स्थापित करेगी? ये करेगी इक्यावन, इक्यावन इंक्यूबेटर स्थापित करेगी। और इंक्यूबेटर क्या होता है? इंक्यूबेटर आपके पास एक ऐसी कंपनीज होती हैं जो स्टार्टअप कंपनीज को हेल्प करती हैं, उनको मैनेजमेंट उनको मैनेजमेंट प्रोवाइड कराने में, उनकी हेल्प करने में, हर चीज़ में। तो इंक्यूबेटर क्या होती हैं? कंपनीज होती हैं जो स्टार्टअप कंपनीज की हेल्प करती हैं उनको ट्रेनिंग देने में। जो केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रसारण मंत्री हैं वो रविशंकर प्रसाद हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने H D F C bank पर कितने रुपए का जुर्माना लगाया है? एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके जो गवर्नर है उनका नाम है Shaktikanta Das. H D F C full form है Housing Development Finance Corporation, headquarter Mumbai में है।
भारत कौन से साल तक दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश बन जाएगा? दो हज़ार सत्ताईस तक। ये जो है संयुक्त राष्ट्र की विश्व जनसंख्या संभावना रिपोर्ट दो हज़ार उन्नीस के आंकड़ों के अनुसार है कि दो हज़ार सत्ताईस तक भारत पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश बन जाएगा। यू एन की फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशन, हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यू एस ए में और एस्टेब्लिश हुआ था, यू एन की स्थापना हुई थी चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को। सत्तरवीं लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? ओम बिरला को चुना गया है और राजस्थान से दो बार भारतीय जनता पार्टी के सदस्य रह चुके हैं और अब की बार जो कोटा कोटा बूंदी से निर्वाचन क्षेत्र से एम पी है। विश्व कप के इतिहास में सबसे ज़्यादा रन देने का रिकॉर्ड किस गेंदबाज के नाम है? यह है राशिद खान के नाम है। इन्होंने इंग्लैंड के अगेंस्ट मैच में नौ ओवर में एक सौ दस रन दिए थे, अभी रिसेंटली मैच हुआ था। बीसवीं financial stability and development council की मीटिंग कहां पर आयोजित की गई? ये हुई थी नई दिल्ली में। कौन सा राज्य अपने यहाँ टूरिस्ट को जी पी एस डिवाइस मुहैया कराएगा? हिमाचल प्रदेश। मतलब जो लोग ट्रैकिंग करने के लिए जाते हैं तो उनको जी पी एस डिवाइस मुहैया करवाई जाएगी। जी पी एस क्या होता है? पोजिशनल सिस्टम होता है, जियो पोजिशनल सिस्टम। इससे क्या आपकी लोकेशन का पता लग जाता है। जैसे कोई एवलांच आ गया या कुछ मिस हैपनिंग हो जाती है तो जी पी एस की हेल्प से आपकी लोकेशन का पता लगा, लगाया जा सकता है। अफगानिस्तान के बारे में कुछ बातें कर लेते हैं। अफगानिस्तान की जो कैपिटल वो काबुल है और अफगानिस्तान की करेंसी है अफगान अफगानी। डीडी फ्री डिश पर कौन से दो देशों के चैनलों को दिखाया जाएगा? डीडी फ्री डिश पर बांग्लादेश और साउथ कोरिया के चैनल्स को दिखाया जाएगा। बांग्लादेश का जो चैनल है वो बी टी वी वर्ल्ड है और South Korea K B S world, Bangladesh T V and Korean T V, Kori K B S world. जो बांग्लादेश है उसकी कैपिटल ढाका है और करेंसी है बांग्लादेशी टका। साउथ कोरिया कैपिटल है सियोल और करेंसी है South Korean won. World refugee day कब मनाया जाता है? वर्ल्ड रिफ्यूजी मनाया जाता है बीस जून को। और इस बात इस बार की जो थीम थी वो थी स्टेप विद रिफ्यूजी। इस बार की थीम है step with refugee. Q S world university report दो हज़ार बीस की रिपोर्ट के अनुसार भारत के कितने संस्थान टॉप एक हज़ार में शामिल हैं? भारत के कुल तेईस संस्थान हैं जो टॉप वन थाउजेंड में शामिल हैं, जिसमें आई I T Mumbai का स्थान है एक सौ बावन, आई I T Delhi का स्थान है एक सौ बयासी और Indian Institute of Science Bangalore में इसका स्थान है एक सौ चौरासी। जो टॉप यूनिवर्सिटी है वो एम I T है, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, और ये आठवीं बार पहली पोजीशन पे है, मतलब लगातार आठ टाइम से ये पहली पोजीशन पे बनी हुई है।
N C E R T कहाँ पर स्कूली बच्चों के लिए नेशनल योगा ओलंपियाड का आयोजन किया? नई दिल्ली में किया था और इसका फोर्थ एडिशन था। एन सी ई आर टी की जो फुल फॉर्म है National Council of Education Research and Training, Hindi में बोलेंगे तो राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद। भारतमाला के तहत दो हज़ार बाईस तक कितने किलोमीटर के राष्ट्रीय राजमार्गों का निर्माण किया जाएगा? पैंतीस हज़ार किलोमीटर के राष्ट्रीय राजमार्गों का निर्माण किया जाएगा। और भारतमाला जो परियोजना है ये हुई थी दो हज़ार पंद्रह में, इसको स्टार्ट किया गया था। और इसके जो मिनिस्टर है Ministry of Transport and Highway Nitin Gadkari. I T firm Tech Mahindra ने कैबिन और कार्गो डिज़ाइन इंजीनियरिंग के लिए किस कंपनी के साथ अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? वो किए हैं एयरबस के साथ। एयरबस वही कंपनी है जो Max seven three seven plane बनाती है, जो भी क्रैश हुए थे रिसेंटली। सी सी आई ने किन दो कंपनियों के विलय को मंजूरी दी है? इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस और लक्ष्मी विलास बैंक। सी सी आई की फुल फॉर्म है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? इक्कीस जून को मनाया जाता है। इस बार इसका पांचवा एडिशन था। इस बार की जो थीम थी वो थी yoga for climate action. World music day ये भी इक्कीस जून को मनाया जाता है। अट्ठावन अट्ठावनवीं Ostrava golden spike athletic meet में भारत की अनु रानी ने कौन सा पदक जीता? अनु रानी ने कांस्य पदक जीता है और ये उत्तर प्रदेश की रहने वाली है। उत्तर प्रदेश की कैपिटल लखनऊ है और चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ। और ये जेवलिन थ्रोवर है जो इसका स्पोर्ट्स है जिसमें कांस्य पदक जीता है। मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत भारत कितनी सबमरीन के लिए पैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए खर्च करने की योजना बनाई है? छः सबमरीन बनाएगा भारत और ये जो सबमरीन बनाई जाएंगे प्रोजेक्ट सेवेंटी वन के अंडर बनाई जाएंगी submarine. Thanks, like and subscribe my channel. अगर आपको पी डी एफ फाइल चाहिए या आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you.